पता भी नहीं है आप लोगों को कि हमारे शरीर के रोम छिद्र से खाली जो है मल हमारे मल द्वार से ही नहीं निकलता है, रोम छिद्र से भी मल निकलते हैं। और कितनी घिन वाली बात है कि हम प्रत्येक दिन स्नान नहीं करते और जो है वो स्थिति इतनी गंदी है। ये किसी और धर्म की बात होती है या किसी और समुदाय पंथ की बात होती है कि स्नान ना करे, बाहर से खाली जो है वो परफ्यूम लगा ले। पर
एतां विभूतिं योगं च मम यो वेत्ति तत्त्वतः। सोऽविकम्पेन योगेन युज्यते नात्र संशयः।
प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने विश्लेषण जन्म कुंडली का इस कार्यक्रम के अंतर्गत सोमवार के कार्यक्रम में आज आपके सामने एक कुंडली लेकर के आया हूं जो आ, उनके कुछ सवाल जो आप लोगों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। जानेंगे इस कार्यक्रम में कि आईएएस और आईपीएस बनने के लिए कैसे कुंडलियों को किस तरीके से तराशा जाता है। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम, कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए गीता जी के श्लोक का अर्थ भी बताने वाला हूं। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। जन्म इनका भाद्रपद माह में हुआ है, इस वजह से व्यक्ति जो है वो भाद्रपद माह में जन्मे होने से भद्र पुरुष की भांति हो जाता है। मतलब देखने में अच्छा हो, बुद्धिमान हो और तेजस्वी होता है। श्रावण माह में भी जन्मे होने का, श्रावण और भाद्रपद दोनों का प्रभाव रहेगा तो व्यक्ति सुंदर और सुशील होता है। और दूसरे नंबर पे अगर एक बात कहें तो सबसे अच्छी बात वो ये होगी कि व्यक्ति जो है वो आ, सम दुख सुख चित वाली स्थिति में चला जाता है, जहां सुख और दुख की स्थिति में वो हमेशा ही अनुकूल बना रहता है, प्रतिकूल नहीं रहता है। दक्षिणायन में जन्मे होने से आत्मबल कभी-कभी कमजोर जरूर हो सकता है, ऐसी स्थितियां दिख रही हैं। शरद ऋतु में जन्मे होने से व्यक्ति अपने काम के लिए कई बार आलस्य हो रखता है, आ, पर, पर प्रोफेशनल काम के लिए कभी भी अपने काम में आलस्य नहीं रखेगा। प्रोफेशनल काम में आलस्य नहीं है, पर्सनल काम में आलस्य है। जैसे घर का काम हो, आ, कुछ और भी अन्य चीजें जैसे होती हैं जो पर परिवार के लिए करी जाती हैं, उसमें वो कभी-कभी आलस्य होता है, उससे वो चीजें नहीं होती हैं। कृष्ण पक्ष के दशमी तिथि के जन्मे होने से ये एक नेगेटिव और एक नकारात्मक पक्ष इस कुंडली में जरूर बनेगा, जिसके कारण व्यक्ति को परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं। इस वजह से व्यक्ति को हमेशा ही शिव जी की पूजा करते रहने की आवश्यकता है और सूर्य को अर्घ देते रहने की आवश्यकता है, नियमित होने की आवश्यकता है। सुबह जल्दी जग करके सूर्य को अर्घ आदि जरूर देना चाहिए। और अपने, जैसे आज ही मेरी किसी से बात हो रही थी, कहाँ की थी वो कुंडली याद तो नहीं है, पर उन्होंने बताया कि मेरी बेटी जो है वो हॉस्टल में रहती है और 2001 की वो जातिका थी। पर मैंने उनसे कहा कि आप पूजा करवाइए, इनसे कम से कम थोड़ा सूर्य को अर्घ वगैरह दिलवाइए, तो ये बोल रहे, वो उन्होंने ये बात कही कि वो स्नान भी नहीं करती है प्रत्येक दिन। तो आजकल के ऐसे भी लोग हैं जो प्रत्येक दिन स्नान भी नहीं करते। अब पता भी नहीं है आप लोगों को कि हमारे शरीर के रोम छिद्र से खाली जो है मल हमारे मल द्वार से ही नहीं निकलता है, रोम छिद्र से भी मल निकलते हैं। और कितनी घिन वाली बात है कि हम प्रत्येक दिन स्नान नहीं करते और जो है वो स्थिति इतनी गंदी है। ये किसी और धर्म की बात होती है या किसी और समुदाय पंथ की बात होती है कि स्नान ना करे, बाहर से खाली जो है वो परफ्यूम लगा ले। पर सत्य सनातन धर्म में तो प्रत्येक दिन स्नान करने की बात है, प्रत्येक दिन सूर्य को अर्घ देने की बात है। अब कुछ लोग ये कहें कि ब्रश में दातून लगा लूं और जीभ ही साफ ही ना करूं, तो ये कैसी बात है भाई? तो ये तो मतलब बिल्कुल ही निंदनीय है। जिस, जो, जिसका शरीर ही गंदा रहेगा उसका मन क्या साफ रहेगा? तो कृष्ण पक्ष के दशमी तिथि के होने के कारण आपको नियमित होना पड़ेगा और कभी भी, अ, मन को संतुष्ट करने के लिए आपको हमेशा ही उस पर बल लगाने की आवश्यकता होगी। कृष्ण पक्ष के दशमी तिथि के चंद्रमा पापक होते हैं, इस वजह से वो मन को परेशान और परेशानी के लिए चिन्हित हो जाते हैं। सोमवार के जन्मे होने से व्यक्ति झगड़ालू नहीं है। आर्द्रा नक्षत्र में जन्मे होने से बहुमुखी, बहुआयामी और कई तरह की बातें दिमाग में चलने वाली होती हैं। व्यक्ति ऊंची और लंबी दौड़ में शामिल होता है, चाहे वो प्रतियोगिता के मामले में कहें, चाहे पढ़ाई के मामले में कहें, चाहे वो competition किसी भी तरीके से हो, किसी भी जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में वो आगे बढ़ना और बढ़ना ही चाहता है। सिद्धि योग में जन्मे होने से काम में जो भी हाथ में लगाए उसको सिद्ध करे और जिस भी चीज में वो, आ, आगे बढ़ना चाहता है वो उसमें उसकी सफलता सिद्ध होती है। शूद्र वर्ण और मनुष्यगण के होने के कारण सेवा शुश्रूषा में आगे रहे, सबका आदर करे, सबके सम्मान की बात करे, सबकी फिक्र करे और मनुष्यता का लक्षण है, इसको दैवत्व में बदलना है, मतलब आप और भी ज्यादा अच्छे हो सकते हैं, अपने ऊपर और भी ज्यादा काम किया जा सकता है। अब एक बात बताऊं, एक बात बताता हूं, किसी भी तरीके से अपने धर्म को हमेशा ही जीवन में धारण करने की आवश्यकता है। चाहे आप प्रत्येक दिन गीता पाठ पढ़िए, चाहे भागवत महापुराण पढ़िए, चाहे आप रामायण का एक, अ, छंद पढ़िए, श्लोक पढ़िए या चौपाई पढ़िए, जो पढ़ना है अपने जीवन में इसे शामिल करिए। और मैं तो समझता हूं कि इन सबके बिना जो है वो आप कभी भी प्रगति पथ को नहीं जा सकते और ना तो आपको किसी भी तरीके से इस जीवन में एक अच्छी पाठशाला मिल सकती है। इससे बड़ी और अच्छी पाठशाला कुछ भी नहीं है कि आप खुद से अपने दिन के आरंभ में गीता, भागवत, दुर्गा सप्तशती या रामायण जैसे ग्रंथों का अध्ययन अध्यापन करें। जब कभी भी खाली वक्त हो, अभी तो गर्मी का मौसम है, सारा काम निपटा करके 10-11 बजे बैठ जाइए सब परिवार। अगर कोई काम नहीं है तो बैठ करके एक अध्याय, एक कुछ भी पढ़ करके सब लोग सुन लें। इससे आपके अंदर मजबूती मिलती है और आलस्य दूर भागता है।
शुरू करते हैं। यहाँ मैंने सबसे पहले तो इनकी पंचांग की स्थिति जो बताई वो थोड़ी कमजोरी वाली बन रही है, क्योंकि दक्षिणायन वाली बात है और चंद्रमा जो है वो कृष्ण पक्ष के जो बन रहे हैं वो द्वादशी और एकादशी के जो चंद्रमा होते हैं वो पापक होते हैं। इस कारण से मन जो है वो सशंकित सा रहता है। मीन लग्न की कुंडली बनी है जो मूलतः यहाँ की राशि है जो लग्न में बनी है, जिसके अधिपति गुरु जन्म कुंडली में उच्च के हैं। वही गुरु यहाँ पे स्वग्रही शुक्र के साथ भाग्य भाव में बैठे हैं, लाभ भाव के अधिपति होकर के, और वही गुरु यहाँ भी वापस उच्च के हो जा रहे हैं जन्म कुंडली में दशमेश होकर के। इस कुंडली में पहले ये ढूंढते हैं कि सरकारी क्षेत्र का लाभ कैसा है, तो दशम स्थान के अधिपति गुरु जन्म कुंडली में और दशम स्थान को शनि का संबंध बन रहा है। दशम स्थान पे शनि की सातवीं दृष्टि, चंद्रमा अपने दिग्बल क्षेत्र में, गुरु उच्च के और जन्म कुंडली में वो लग्नेश होकर के बैठे हैं, बुध bhadrayog बना रहे हैं। यहाँ पे सूर्य स्वग्रही अपने परम मित्र के साथ पापग्रह का छठे भाव में बैठना अच्छा, शुक्र स्वग्रही व्यक्ति को रिसर्चर और जो है वो दिमाग लगा करके बहुत अच्छे तरीके से किसी भी सवाल का हल ढूंढना और अपने आप को अपग्रेड करना, ये इतनी सारी चीजें एक साथ में दिख गई। अब चंद्रमा पे आते हैं तो चंद्रमा यहाँ भी केंद्र में बैठे थे, यहाँ भी केंद्र में बैठे हैं, यहाँ वो छठे भाव के अधिपति होकर के बैठे हैं, तो समकक्ष ही व्यक्ति के पति भी मिल जाते हैं। या कई बार व्यक्ति जो होता है वो प्रतियोगिता उसके जीवन में होती है और कई बार उसको ऊंची प्रतियोगिता में सफलता भी मिलती है। उसका मन संतुलित रखने की आवश्यकता है बस। मंगल यहाँ पे पंचम भाव में बैठे हैं, जो जन्म कुंडली में आप गौर करें तो नवांश कुंडली में यहाँ भी पंचम भाव में ही बैठे हैं। यहाँ पे मंगल की स्थिति जो बन रही है वो मित्र के साथ बैठी है। यहाँ पे मंगल अच्छे होंगे, यहाँ भी मंगल अच्छे होंगे और यहाँ भी मंगल जो है वो अच्छे हैं। इसका मतलब है कि यहाँ भी शुक्र बढ़िया बैठे, यहाँ भी शुक्र अच्छे बैठे हैं और यहाँ भी शुक्र जो है वो अच्छे बैठे हैं। शुक्र यहाँ भी मकर तुला के, यहाँ भी शुक्र तुला के, यहाँ भी शुक्र तुला के, यानी कि व्यक्ति क्राउन जो सिंहासनारूढ़ होता है वो व्यक्ति के पास है। व्यक्ति अगर कोशिश करे तो सिंहासन पे आरूढ़ होता है, जैसे छत्रपति की तरह या महारानी की तरह, या फिर आ, समाज के बागडोर को संभालने की जो ताकत है वो शनि देंगे। और क्योंकि शनि की दृष्टि लग्न पे है और दशम भाव पे है, लग्न के अधिपति दशम भाव में के भी अधिपति होकर के जन्म कुंडली में yogkarak स्थिति और उच्च के होकर के हंस नामक rajyog का विपुल योग, हंस नामक rajyog का निर्माण कर रहे हैं, जो व्यक्ति को विपुल धन और संपत्ति का मालिक बना देते हैं। शुक्र स्वग्रही, जहां व्यक्ति का research, जहां व्यक्ति का ज्ञान, जहां व्यक्ति की गूढ़ और रहस्यमय चीजों पे जानकारी, जहां व्यक्ति का अनुभव, जहां व्यक्ति का क्षेत्र, जहां व्यक्ति का प्रभाव, जहां व्यक्ति का स्वभाव, जहां व्यक्ति का ज्ञान, जहां व्यक्ति के धन, जहां व्यक्ति के कोमल स्वभाव के होने का पथ प्रदर्शन कर रहे हैं।
सप्तम भाव में बुध स्वग्रही और जन्म कुंडली में बहुत अच्छी स्थिति में हस्त नक्षत्र में जिसके अधिपति चंद्रमा जो है वो बड़े अच्छे भाव में बैठे हैं। और सबसे अच्छी बात है कि चंद्रमा और शनि यहाँ सिर्फ बैठे हैं, वो विष दोष की स्थिति उत्पन्न नहीं कर रहे हैं। 8 डिग्री पे हैं तो थोड़े अंतर पे हैं, हाँ, पर उसका प्रभाव जरूर रहेगा, जिसके कारण व्यक्ति के माता का स्वास्थ्य कमजोर हो सकता है और कई बार व्यक्ति के जीवन में मानसिक अशांति का दौर चलेगा, वो शनि और चंद्रमा की दशाओं में देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ कई बार कि जब व्यक्ति की कुंडली में शनि मंगल राहु-केतु की दशाएं चलें या सूर्य की दशा चले तो व्यक्ति थोड़ी बहुत परेशानी में जा सकता है मानसिक रूप से। एक बात बताऊं, प्रतियोगिता भाव बलवान है क्योंकि यहाँ पे छठे भाव के अधिपति छठे भाव में बैठे हैं और इससे चतुर्थस्थ केतु जैसे पापग्रह बैठ करके जो कि अपने मित्र की राशि में बैठे हैं, ध्यान से समझने की बात है, चतुर्थ भाव इस भाव से चौथा भाव अपने मित्र की राशि में भाग्य भाव में बैठे केतु और गुरु से दृष्ट हो जाने से व्यक्ति के भाग्य का लाभ मिले, क्योंकि भाग्य के कारक पहले ही उच्च के होकर के बैठे हैं। अब यहाँ पे जरा गौर करिए तो मंगल की बात मैंने करी थी, यहाँ पे मंगल जो है वो यहाँ बैठे थे, यहाँ भी अच्छी स्थिति है। जो कौन होते हैं, छठे भाव के अधिपति होकर के पंचम में बैठे थे, जहाँ व्यक्ति को जीवन में मेहनत करने की आवश्यकता भी है। हालाँकि योग बड़े अच्छे बने हैं क्योंकि जन्म कुंडली में यहाँ भी सूर्य जो है वो विपरीत rajyog ही बना रहे हैं। तीसरे भाव के अधिपति होकर के आठवें भाव में बैठे हैं। बुध यहाँ भी छह नंबर में, बुध यहाँ भी जन्म कुंडली में जो स्थिति बना करके बैठे हैं वो मंगल की राशि में गुरु से दृष्ट और शुक्र से दृष्ट, तो दो दो शुभ ग्रहों का प्रभाव बुध पे पड़ेगा। इस वजह से व्यक्ति के जीवन में जो है वो रहस्यमयी और बिल्कुल ही तह तक जाकर के किसी भी बात को ढूँढने की आदत कभी छूटती नहीं है और व्यक्ति का दाम्पत्य कभी भी खराब नहीं होता है। गुरु और शुक्र के कारण व्यक्ति का पति भी बड़ा ही श्रेष्ठ और कुलीन घर का होता है। क्लियर है? तो छठा भाव ठीक। पंचम भाव में अकेले गुरु हैं, थोड़ी बहुत कमजोरी होगी। पुष्य नक्षत्र में बैठे हैं जिसके अधिपति शनि मृगशिरा नक्षत्र में बैठ करके, जिसके अधिपति मंगल जन्म कुंडली में छठे भाव में बैठ करके अच्छे परिणाम दे रहे हैं, जिनका प्रभाव लग्न पे रहेगा। तो लग्न पे मंगल की दृष्टि, मंगल की दृष्टि आठवीं, गुरु की दृष्टि पांचवी, शनि की दृष्टि दसवीं और बुध की दृष्टि सातवीं, केतु की दृष्टि पांचवी। इतने सारे ग्रहों का प्रभाव लग्न पे। अब जरा विचार करिए तो लग्न पे शनि के दृष्टि हो पात कर लेने से बारहवें भाव के अधिपति होकर के बैठेंगे तो माता के स्वभाव को और माता से निकटता बनाने के साथ साथ माता को आयु देने के साथ साथ उनमें बीमारी देंगे। और कई बार व्यक्ति के जीवन में ऐसी स्थिति भी बनेगी कि व्यक्ति जो है वो कम्युनिकेशन में माहिर होता है और उसके काम में थोड़े बहुत विलंब की स्थिति, वो किस कारण? क्योंकि व्यक्ति का कॉन्फिडेंस कमजोर हो जाता है कई बार। तो आपको इस पे काम करने की आवश्यकता है, चीजों को रिपीटेशन में रखने की आवश्यकता है, बार-बार उस चीज को एनालाइज करिए, उस चीज को समराइज करके पढ़ने का प्रयास करिए।
आप टाइम पे कई बार चीजें भूल भी जाते होंगे, क्योंकि राहु की दृष्टि बुध पे है और बुध जो है वो हस्त नक्षत्र में बैठे हैं, जिसके अधिपति चंद्रमा विष दोष का निर्माण तो नहीं कर रहे, क्योंकि पापक ग्रह में, ग्रह में है। लग्न पे केतु की दृष्टि है, गुरु भी देख रहे हैं, हालाँकि बुद्धिमान और यशस्विता का भाव बना रहेगा, लेकिन चूँकि चंद्रमा और गुरु एक दूसरे से द्वितीय द्वादश के संबंध में है, तो मैं इसे थोड़ी बहुत कमजोरी भी कह सकता हूं। लग्न के अधिपति का अपने भाव से पंचमस्थ जाना ये बड़ा अच्छा होगा, और लग्न के अधिपति का वापस लग्न को नवी दृष्टि से देखना ये व्यक्ति को सुव्यवस्थित और बहुत ही सुदृढ़ मानसिकता का बना देता है। जहाँ व्यक्ति की कुंडली में आईएएस योग घटित होते मंगल, सूर्य, गुरु, तो जरा सोच के देखिए तो एक ग्रह यहाँ, यहाँ पे चंद्रमा और शनि का प्रभाव दशम भाव के लिए लाभदायक रहे, बुध का प्रभाव व्यक्ति के तार्किक और ज्ञान की क्षमता को वृद्धि देने वाला बने, शुक्र स्वग्रही हो जाने से व्यक्ति की कुंडली बहुत ही मजबूती को आधार स्तंभ मिल जाता है, आधारभूत संरचना बहुत मजबूत हो जाती है। स्वभावगत जो स्थिति है वो मंगल की जन्म कुंडली में सूर्य के साथ जाने से, तो देखिए धन भाव के अधिपति का संबंध जन्म कुंडली के ऋण भाव से बना है। इस कारण से व्यक्ति कई बार बहुत ज्यादा एग्रेसिव नहीं हो पाता है अपने अधिकारों के लिए, और कई बार सोच समझ करके चाल चलने की कोशिश करने के बावजूद वो नहीं उसमें जीत पाता है। मतलब कई बार जब उसके सामने, आ, कोई ऐसी स्थिति आ जाए जहाँ पे उसको कुछ भी समझ में ना आए कि वो क्या करे, तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति को अपने जीवन में गुरु वशिष्ठ के पास जाने की आवश्यकता है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति अपने छोटे भाई, व्यक्ति अपने बड़े भाई, व्यक्ति अपने गुरुजनों से बिल्कुल ही, आ, उनसे समाधान मांग सकता है। क्लियर है? चतुर्थ भाव के अधिपति का जन्म कुंडली में स्वग्रही होना, bhadrayog का लगना, हंस योग का लगना, अष्टम भाव में शुक्र के बैठे होने से व्यक्ति का जो जीवन में आयु और स्वभाव, उसके बाद research, उसके बाद विभिन्न क्षेत्रों के बारे में जानकारी इकट्ठा करना, माइंडसेट बहुत ही क्लियर और बिल्कुल ही क्लियर विजन के साथ आगे बढ़े, किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन न रहे, क्योंकि चंद्रमा से शुक्र पंचमस्थ बैठे हैं, यहाँ पे चंद्रमा से शुक्र पंचमस्थ बैठे हैं और यहाँ पे चंद्रमा से शुक्र जो है वो चंद्रमा दशमांश कुंडली में बैठे हैं, द्वितीय द्वादश में नीच के हो रहे हैं, इस वजह से कर्म क्षेत्र के लिए थोड़ी बहुत परेशानी जरूर देंगे। लेकिन यहाँ भी धन भाव के अधिपति देखिए ऋण में बैठे हैं, यहाँ भी धन भाव के अधिपति जो है वो जन्म कुंडली में शुक्र जैसे ग्रह के साथ बैठे हैं और अपने उच्च की राशि से केंद्र में बैठे हैं। शनि यहाँ पे आ जा रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात होगी कर्म क्षेत्र के लिए। दशम भाव के अधिपति का संबंध जन्म कुंडली में शनि के साथ यहाँ भी है, तो ये बहुत अच्छी बात है सरकारी नौकरी और क्षेत्र के लिए। दशम भाव से शनि का संबंध ये बहुत अच्छा होगा और यहाँ पे भी शनि का संबंध दशम भाव से बन रहा है। तो ये सारी जो चीजें हैं वो व्यक्ति को कहीं ना कहीं बहुत अच्छे लेवल पे ले जाकर के स्थापित करने वाली बन रही है। पर एक बात जो मैं कहूँगा, इस कुंडली में मन को बांधने की आवश्यकता होगी, इस कुंडली में मन को संतुलित करने की आवश्यकता होगी, इस कुंडली में भगवान शिव के आराधना की आवश्यकता होगी, भगवान सूर्य के आराधना की आवश्यकता होगी। नक्षत्रों के आधार पर सूर्य पूर्वा फाल्गुनी में, इस वजह से व्यक्ति का रिसर्चर और ज्ञान का क्षेत्र कभी भी कमजोर ना पड़े। वो ज्ञान के मामले में कभी भी कमजोर नहीं होगा, वो आत्मबल के मामले में कमजोर हो सकता है।
पेट की समस्याएं उसको परेशान कर सकती हैं, कई बार हड्डियों का रोग उसे परेशान कर सकता है, रक्तजनित समस्याएं कई बार हो सकती हैं, इस पे ध्यान देने की आवश्यकता होगी। चंद्रमा जो है वो जिस नक्षत्र में बैठे हैं वो उनको बहुमुखी और बहुआयामी बनाता है। राहु भी व्यक्ति को मेहनती बनाएंगे और छोटे भाई बहनों का सुख भी मिलता रहेगा, क्योंकि वस्तुतः इस गौर करें तो इस भाव के अधिपति स्वग्रही हैं। थोड़ी बहुत खटपट तो एक सामान्य सी बात होती है, लेकिन वैसी कोई विशेष परेशानी वाली बात नहीं है। गुरु का पंचम भाव में अकेले बैठना थोड़े बहुत भावों की कमजोरी जरूर करे, तो अंक पे ध्यान देने की आवश्यकता होगी, आपको थोड़ी मेहनत करनी चाहिए। मतलब आप ये नहीं कह सकते कि मैं जो है वो ढीला से लेकर के परीक्षा पास कर जाऊंगी, ऐसा नहीं है। चूंकि एक लेवल पे जाकर के देखें तो वो एक अच्छी परीक्षा होती है और काफी लोग उसमें शामिल होते हैं, तो इस वजह से आपकी परीक्षा में जो प्रतियोगिता है वो कई गुना और कई बार बढ़ जाती है। अगर हम इसी कुंडली में देखें तो कुंडली में सबसे जो बलवान ग्रह है वो चंद्रमा, उसके बाद गुरु भी होंगे, शुक्र भी अच्छे हैं, कोई भी ग्रह कमजोर नहीं है, बुध भी बहुत अच्छे बैठे हैं, पर वो सप्तम भाव में अकेले बैठे हैं और गुरु से केंद्र में नहीं है, चंद्रमा से केंद्र में है, चंद्रमा से केंद्र में है, चंद्रमा से केंद्र में है, शनि से केंद्र में है, इस कारण से और सभी ग्रहों का प्रभाव क्रमशः लग्न पे पड़ रहा है, गुरु, शनि, केतु, बुध, तो सभी ग्रहों का प्रभाव जब लग्न पे पड़ेगा तो व्यक्ति को कई बार ये ध्यान रखना होगा कि उसके साथ अगर हो सके तो किसी भी तरीके का ऑप्शन मत रखिए, चुपचाप फोकस लगा करके आगे बढ़ते जाइए, क्योंकि आपकी कुंडली कई बार कंफ्यूजन में भी जा सकती है। एक बार अगर असफल हो गए तो ऐसा नहीं है कि उसे छोड़ दिया जाए, उसमें लगातार लगे रहने की आवश्यकता है और निसंदेह ये कुंडली सफल हो सकती है, क्योंकि दशमांश कुंडली में लग्न के अधिपति स्वग्रही हैं और ये सबसे ज्यादा अच्छी बात है। दशम भाव के अधिपति यहां भी उच्च के हो रहे हैं, शनि के साथ बैठ जाने से ये और भी ज्यादा स्थिति प्रबलतम हो जाएगी। राहु का प्रभाव यहां भी पड़ेगा तो अच्छा होगा। और जन्म कुंडली में भाग्य भाव के अधिपति का जन्म कुंडली में शनि जन्म, अ, अ, दशम भाव के अधिपति के साथ व्यक्ति को पदस्थ अधिकारी बनाने का संयोग पैदा करते हैं। इस कुंडली में मंगल जन्म कुंडली में मघा नक्षत्र में बैठे हैं, जो व्यक्ति के जीवन में मंगल से केतु का संबंध है, क्योंकि वो केतु को देखेंगे तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति का अनुभव और कई बार व्यक्ति का प्रमोशन होते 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 पदस्थ बन जाता है। तो कई बार आरंभ में अगर कोई छोटी नौकरी मिल जाती है उसमें भी व्यक्ति को शामिल होने से कतराना नहीं चाहिए। कभी भी ये नहीं करना चाहिए या, या ये नहीं सोचना चाहिए कि ये छोटी है मैं ये नहीं करूं या मुझे ये नहीं करना है, ऐसी स्थिति है। जन्मस्थान से अगर सफल होना चाहते हैं तो आपके लिए उत्तर और पूर्व की दिशाएं ज्यादा बढ़िया रहेंगी और विशेषतः आपकी कुंडली के हिसाब से मैं समझता हूं कि उत्तर दिशा ज्यादा बढ़िया है। आपकी कुंडली के हिसाब से 10 अंक बहुत अच्छा रहेगा। गुरुवार का दिन और रविवार का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। आपकी कुंडली के लिए वृश्चिक राशि, कर्क राशि और मकर राशि, ये राशियां अच्छी होंगी। आपकी कुंडली में बचना चाहिए मेष, सिंह, तुला और कुंभ वालों से बचने की आवश्यकता है। धनु वालों से बचने की आवश्यकता नहीं है, पर कन्या वालों से थोड़ा बच जाना चाहिए। विवाह के लिए तुला राशि के जातक, मिथुन राशि के जातक, कर्क और धनु राशि के जातक, साथ ही साथ कन्या राशि और वृश्चिक राशि, इनके इन जातकों से विवाह किया जा सकता है। आपकी कुंडली में shanikidasha अभी आ रही है 2024 के मार्च से, जो आपकी कुंडली के 12वें भाव के अधिपति हैं और जन्म कुंडली में वो शनि किसी भी शुभ ग्रह के प्रभाव में नहीं है, चंद्रमा उनको देख रहे हैं और वस्तुतः नवांश कुंडली में भी वो केंद्र में ही है, लग्न कुंडली में भी केंद्र में ही बन रहे हैं और यहाँ पे तो और भी अच्छे हो जा रहे हैं, पर यहाँ पे शत्रु के घर में बैठे हैं, इस कारण से गौर करिए तो दशमा लग्न कुंडली में भी दशम स्थान के अधिपति पंचम भाव में बैठे थे, नवमांश कुंडली में भी दशम स्थान के अधिपति पंचम भाव में बैठे थे और दशमांश कुंडली में भी दशम स्थान के अधिपति उच्च के होकर के बैठे थे। तो व्यक्ति का सबसे जो अच्छा जो क्षेत्र बन रहा है वो दशम स्थान ही बन रहा है, करियर वाला क्षेत्र बिल्कुल ठीक है, आगे बढ़ने की आवश्यकता है। शनि आपके कुंडली में न्याय करने के लिए ही आ रहे हैं शायद, इस वजह से बजरंग बली की पूजा हमेशा होती रहे घर में और इनके नाम पे बजरंग बली की उपासना करने की आवश्यकता जरूर होगी। दशाओं के क्रम में ये कुंडली में अगर मैं देखूँगा तो कभी भी जो आ, सूर्य होंगे इस कुंडली के लिए, मीन लग्न की कुंडली के लिए सूर्य अच्छे नहीं होते क्योंकि वो छठे भाव के अधिपति हैं, लेकिन फिर भी वो व्यक्ति को साहसी, ढाढ़स, पराक्रमी, मेहनती और प्रतियोगिताओं में सफलता लेने वाला और देने वाला बना देंगे। चंद्रमा जन्म कुंडली में बहुत अच्छे बैठे हैं, शुभदायी हैं। मंगल जन्म कुंडली में बहुत अच्छे बैठे हैं, शुभदायी होंगे, इस कुंडली में वो खराब नहीं होते। बुध जो है वो जन्म कुंडली में बहुत अच्छे बैठे हैं, पर सप्तम भाव के अधिपति जब शुभग्रह बन जाते हो तो कई बार समस्या बढ़ा देते हैं, इस वजह से मेमोरी कई बार लूज हो जाती है, टाइम पे चीजें भूलने की आदत हो जाती है। इस पे आपको काम करने के लिए महापुरुषाय नमः इस मंत्र का जप कर लेना चाहिए या हमेशा उसको बार-बार याद करते रहना चाहिए। तो बुध की दशा भी आपकी कुंडली में मैं समझता हूं कि चाहे वो कितने ही अशुभ हों, क्योंकि सप्तम भाव के अधिपति हैं, तो फिर भी वो अगर केंद्र के दो केंद्रों के अधिपति होकर के जा करके केंद्र में ही बैठे हैं तो दोष भी लगेगा उन्हें। और ये चूंकि द्विस्वाभाविक लग्न की कुंडली है तो सप्तम भाव जो है वो थोड़ा कमजोर हो जाता है, पर फिर भी व्यक्ति के पास जो मेमोरी है और व्यक्ति के पास जो तार्किक क्षमता है, व्यक्ति के पास जो डेली रूटीन है, वो कभी भी कमजोर नहीं होना चाहिए, उसका दाम्पत्य कभी भी खराब नहीं होना चाहिए। पर एक शर्त यह भी है कि बुध जैसे ग्रह सप्तम भाव में या किसी भी जन्म कुंडली के लग्न को छोड़ करके किसी भी भाव के लिए बहुत अच्छे नहीं होते, अगर वो अकेले बैठे हो तो। तो शनि की तीसरी दृष्टि यहाँ पे सूर्य पे बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि यहाँ पे वस्तुतः आपकी कुंडली में जरा गौर करिए तो शनि सूर्य को देखेंगे तो व्यक्ति के जीवन में प्रबलता और व्यक्ति के जीवन में आलस्य से मुक्त करने का प्रयास करेंगे, पर shanikidasha जब आएगी तो व्यक्ति में आलस्य बढ़ सकते हैं। इस पे आपको ध्यान देने की आवश्यकता, ये वस्तुतः देखे खराब नहीं है, पर हो सकता है कि व्यक्ति जब shanikidasha में गुजरे तो कई बार निगेटिव हो जाए या कई बार वो अपने पथ से थोड़ा च्युत हो जाए, तो इसको हटाने की आवश्यकता रहेगी। और बजरंग बली की पूजा हमेशा ही जीवन में शामिल करने की बात होगी। काम थोड़ा विलंब से हो सकता है क्योंकि बारहवें भाव के अधिपति हैं, व्यक्तित्व को निखारने की आवश्यकता है और अपने आप को और भी ज्यादा, उम, प्रवृत्ति में, अ, धार्मिक बनाने की आवश्यकता है, तार्किक बनाने की आवश्यकता है, और भी ज्यादा अगर समझदार बन सकते हैं तो थोड़े और बन जाइए।
जल्दबाजीपन में आकर के कोई भी निर्णय तो आप नहीं लेंगे क्योंकि बुध हैं, लेकिन फिर भी चंद्रमा और बुध जब एक दूसरे से चौथे बैठ जाते हैं, 1 2 3 4, तो ये जो स्थिति होती है वो डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी को कमजोर कर देती है, निर्णय लेने की क्षमता प्रभावित होती है। देवगुरु बृहस्पति आपकी कुंडली में बहुत अच्छे हैं, इनकी दशाएं अच्छी जाएंगी। कभी भी शनि में गुरु हो तो भी अच्छी जाए, राहु में गुरु हो तो भी अच्छी जाए, ऐसी स्थिति नहीं है। शुक्र बहुत अच्छे बैठे हैं पर वो आपकी कुंडली के लिए अच्छे नहीं होते, इस वजह से उनकी दशा में व्यक्ति जो है वो कई बार ऑपरेट करता है, खुद को ऑपरेशन में जाना पड़ता है और कई बार छोटी-छोटी बीमारियों में उसको जो है वो फंसना पड़ता है। पर उस दौरान आपको कभी भी अगर हो सके तो दुर्गा जी का दर्शन कर लेना चाहिए, या अगर हो सके तो सफेद चीजों का दान कर देना चाहिए। पुष्प की माला गले में भगवान माता दुर्गा को अर्पित कर दीजिए या भगवान शिव को अर्पित कर दीजिए। शनि जन्म कुंडली में खराब होते हैं, अच्छे नहीं होते, इस वजह से उनकी दशा पे सावधान जरूर रहना चाहिए क्योंकि वो पापग्रह हैं। तो बजरंगबली की आराधना और उनके मंदिर का दर्शन, अपने घर में बजरंगबली की तस्वीर और उनकी पूजा घर में करते रहने की आवश्यकता है। ये बात आपकी कुंडली में है। आपको अब राहु और केतु में बता दूं तो राहु कभी भी आपकी कुंडली में खराब नहीं होंगे क्योंकि जिस नक्षत्र में बैठे हैं वो रोहिणी नक्षत्र, उनका अधिपति चंद्रमा केंद्र में दिग्बली होकर के या अपने कारक क्षेत्र में बैठा है, मजबूत बैठा है, जो व्यक्ति के स्वभाव को, जो व्यक्ति के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को बहुत ही अच्छे तरीके से मजबूती देने वाला बन जाता है। आपकी कुंडली में अगर और भी चीजें समझाऊं तो जो शनि बैठे हैं वो आपको मेहनती भी बनाएंगे और चंद्रमा जो बैठे हैं वो आपको सोबर नेचर का बनाएंगे। गुरु जहां उच्च के बैठे हैं तो धन, वैभव और समृद्धि आदि इन सब चीजों में कभी भी कमजोरी नहीं होने देते। और मंगल और सूर्य अगर एक साथ बैठे हैं तो व्यक्ति को साहसी और दुश्मनों से लड़ने वाला, विपरीत परिस्थिति में कभी भी व्यक्ति हारता नहीं है और दुश्मनों से लड़ करके हमेशा ही जीतता है। प्रतियोगिता में सफलता अर्जित करने के योग ये ग्रह लगा रहे हैं। अब आइए आपको कार्यक्रम के आरंभ में बोले गए गीता जी के श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता जी के दसवें अध्याय के सातवें श्लोक में भगवान ने बात कही है। क्या कही है? दसवें अध्याय को गीता जी में इसलिए विशेष महत्व मिलता है। वैसे तो सभी महत्वपूर्ण हैं, कोई भी उसमें किसी से किसी की तुलना नहीं है और सब बिल्कुल एक दूसरे से अलग हैं और अलग सृष्टि की रचना करते हैं। पर वस्तुतः जब आप दसवें अध्याय के बारे में विशेष अध्ययन करते हैं तो आपको वहां पे भगवान के विभूति योगों का वर्णन मिलता है, जिसमें भगवान ने हर जगह अपने आप को अपने विभूतियों से जो युक्त है स्थिति, उसके बारे में चर्चा करी है। यहां भगवान ने यह बात कही है दसवें अध्याय के सातवें श्लोक में कि चार सात ऋषि, चार सनकादि और चौदह मनु, इन विभूतियों को जो समझ लेता है या फिर जो इन विभूतियों को आगे भी और भी विभूति योग में और भी बातें भगवान जरूर बताएंगे, हम लोग बिल्कुल ही उसको सुनना है और उसको समझने का प्रयास भी करना है कि जो इनको समझने का प्रयास करता है, जानने का प्रयास करता है, उनकी बातों को सुनने का प्रयास करता है, उनको जीवन में उतारने का प्रयास करता है, निसंदेह वो मुझे प्राप्त हो जाता है और निसंदेह वो उसे मैं प्राप्त हो जाता हूं। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। सुबह का कार्यक्रम जरूर देख लीजिएगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। कल एक बार फिर से उपस्थित होंगे आप सबके सामने। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।